BMW ने कैसे World War जैसे आपदा को भी अवसर में बदल दिया अगर जर्मनी World War 1 नहीं हारता तो शायद BMW कंपनी कार नहीं बनाती BMW एक Military Aircups के Engine बनाने वाली कंपनी थी और उसका कार और बाइक से कोई लेना देना नहीं था पर 1918 में World War में हारने के बाद जर्मनी को एक Agreement Sign करना पड़ा जिसके अकोडिंग जर्मनी में कोई भी कंपनी फाइटर प्लेंग नहीं बना सकती और इसलिए अपने बिजनेस को बचाने के लिए पहले 1923 में BMW ने Motorcycle और बाद में 1928 में कार बनाना स्टार्ट किया आज BMW का मार्केट के अराउं 50 बिलियन डॉलर्स है ऐसे ही बिजनेस कोंटेंट के लिए प्लीज फॉलो एंड सब्सक्राइब